हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Y16 Android mobile phone में आप जो है hotspot की सिक्योरिटी सेटिंग को इनेबल कैसे कर सकते हैं, ठीक है, यानी सेट कैसे कर सकते हैं। और ये hotspot की सिक्योरिटी सेटिंग जो है ना इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड में ये ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क एंड इंटरनेट, इसे आपको सिलेक्ट करना है। अब इसके अगले पेज में आपको ऑप्शन मिलेगा ये hotspot एंड थेटरिंग, ये वाला ऑप्शन, इसे सिलेक्ट करना है। इसके अगले पेज में आपको ऑप्शन मिलेगा वाईफाई hotspot का, इसे आपको सिलेक्ट करना है। अब वाईफाई hotspot के इस पेज में आपको ना ये सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाता है, सिक्योरिटी पे आपको सिलेक्ट करना है तो आपका सिक्योरिटी का पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज में आपको जो है ना ये नीचे की साइड आपका नॉन पे सिलेक्टेड होगा, तो आपको करना क्या है कि इसे सबसे ऊपर वाला या सेकंड वाला या थर्ड वाला, आपको इन ऊपर के तीन में से किसी भी एक ऑप्शन पे आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो आपकी hotspot की सिक्योरिटी सेटिंग इस तरीके से इनेबल हो जाएगी, यानी कि hotspot की सिक्योरिटी सेटिंग सेट हो जाएगी आपकी, ठीक है। अभी सिक्योरिटी सेटिंग जो है ना इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ। जब भी आप अपने फ़ोन का hotspot ऑन करेंगे ना, तो इससे क्या होगा कि कोई भी अननोन पर्सन अगर आपके hotspot को कनेक्ट करने की कोशिश करेगा ना आपके hotspot को अपने डिवाइस से, तो वो बिना पासवर्ड के कनेक्ट नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो उसको जो ये सिक्योरिटी सेटिंग जो है ना इस तरीके से काम करती है इनेबल होने के बाद आपके Vivo Y16 Android mobile phone में, ठीक है। अब मैं आपको ये सिक्योरिटी सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या है, मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन दिखाई देता है, इसे सेलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है सिक्योरिटी। सिक्योरिटी आपको टाइप करना है तो आपको सिक्योरिटी से मिलते जुलते आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पर आपको ये सिक्योरिटी का ऑप्शन ये वाला सिलेक्ट करना है जिसके नीचे वाईफाई hotspot लिखा हुआ होगा, इसे सिलेक्ट करना है। इससे क्या होता है, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करता है। तो ये एक शॉर्टकट तरीका है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके फ़ोन में, ठीक है।